ChatGPT दोस्तों, आज ये वीडियो आपको कंप्लीट नॉलेज देगा कैसे आप एक प्रॉपर blog लिख सकते हैं, एक प्रोफेशनल blog, पर्सनल blog कैसे आप ChatGPT की मदद से लिख सकते हैं। इससे लोगों ने आज की डेट में हजारों लाखों रुपए बनाना शुरू कर दिया है। दोस्तों, एक ना तरीका होता है हर सॉफ्टवेयर को यूज करने का और उससे क्वालिटी रिजल्ट लेकर आने का, ठीक है। लोग सॉफ्टवेयर का यूज करके लिख तो रहे हैं ब्लॉग्स, मगर उनसे वो रैंकिंग नहीं लेकर आ पा रहे या वो क्वालिटी जनरेट नहीं कर पा रहे। कोई भी बता देगा कि अच्छा ये तो एआई की मदद से लिखा हुआ है, बट हम आपको आज सिखाएंगे कैसे प्रोफेशनल तरीके से ChatGPT सॉफ्टवेयर को यूज करके, इस एआई टूल को यूज करके बहुत ही कम टाइम के अंदर एक बढ़िया blog लिखा जा सकता है, जिससे आप अपने ब्लॉग्स को सर्च इंजन पे रैंक करवा सकते हो, जिससे आप उनके थ्रू अलग-अलग सोर्सेज जैसे कि एफिलिएट मार्केटिंग, एडसेंस और कई तरीकों से पैसे बना सकते हो। तो दोस्तों, उसके लिए आज आपको ये वीडियो अच्छे से देखना पड़ेगा और जो जो चीजें आपको सिखाई गई हैं वो सीखनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तब आप इसका बेस्ट यूज करके बेस्ट तरीके से पैसा बना पाओगे। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, ताकि इस Artificial Intelligence Prompt Engineering का जो कंप्लीट कोर्स हम लेकर आए हैं उसमें एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो और आने वाले बहुत इंपॉर्टेंट नए कोर्सेज भी आपसे मिस ना हो। एक इंपॉर्टेंट अपडेट, अगर आप अपने बिजनेस को ग्रो करना चाहते हैं डिजिटली तो आप हमारी प्रोफेशनल Digital Marketing Services ले सकते हैं, या अगर आप लाइव डिजिटल मार्केटिंग प्रैक्टिकल सीखना चाहते हैं एडवांस लेवल पे with Artificial Intelligence and Prompt Engineering, तो उसके लिए आप हमारा लाइव कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, दोनों ही ऑप्शंस के लिए आप हमारे दिए हुए नंबर पे Call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी मैं लिंक दे रहा हूं और नंबर दे रहा हूं, तो आप इस वीडियो को देखने के बाद हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।
पिछले वीडियो में हमने सीखा था कि किस तरीके से हम ChatGPT के लिए हाईली इफेक्टिव प्रॉम्प्ट्स बना सकते हैं। नाउ अब थोड़ा सा इस कोर्स में आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा और सीखेंगे डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पे कैसे कंटेंट को Generate किया जाता है एंड स्पेसिफिक कंटेंट्स को कैसे Generate किया जाता है, उन टॉपिक्स को थोड़ा सा कवर करेंगे, राइट। जैसे कि इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सीखेंगे कि how to use ChatGPT to generate blog post. अब कई लोग जो है एआई का Use करके blog कंटेंट Generate करना चाहते हैं। अब बहुत लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि क्या एआई कंटेंट को हमारे blog पर पब्लिश करना चाहिए या नहीं, क्या ये प्लेजराइज्ड होता है या नहीं, तो ये बहुत सारी कंफ्यूजन है, राइट। तो एक एक करके मैं इन कंफ्यूजन्स को सबसे पहले क्लियर करता हूँ।
गाइस, लोगों के मन में मेनली ये तीन क्वेश्चन होते हैं कि क्या जो एआई जनरेटेड कंटेंट होता है वो प्लेजराइज्ड होता है, और दूसरा क्वेश्चन कि कैन वी पोस्ट, चलो इसके बारे में तो आगे बात करेंगे। सबसे पहले इस क्वेश्चन का हम जवाब देते हैं कि क्या एआई जनरेटेड कंटेंट है जो वो प्लेजराइज्ड होता है या नहीं। तो सबसे पहली चीज़, ये तो डिपेंड करता है कि आप किस टॉपिक पर कंटेंट निकाल रहे हैं। दूसरी चीज़, ये डिपेंड करता है आपके Prompt में कि आपने Prompt में कितना जो है एक्स्ट्रा डेटा, जैसे कि हमने पिछली वीडियो में बात की थी, कितना एक्स्ट्रा आपने स्पेसिफिक जो है आपने Prompt डाला है सो that कि एआई जो है आपको स्पेसिफिक कंटेंट निकाल कर दे, राइट। अगर आपने Prompt बहुत अच्छा डाला है जिसमें स्पेसिफिक आपने कीवर्ड्स डिफाइन किए हैं, स्पेसिफिक टॉपिक डिफाइन करा है प्रॉपरली, आपने सारी सिचुएशंस आपने रेफरेंस दिया है प्रॉपरली, तो जो प्लेजराइज होने के चांसेस होते हैं वो बहुत कम होते हैं। फिर भी अगर आपको प्लेजराइज्ड आता है आप चेक कर सकते हैं तो, और प्लेजरिज्म मैक्सिमम दो तीन चार पाँच परसेंट तक होता है, जिसे आप अपने हिसाब से ठीक भी कर सकते हैं, राइट। इवन आप एआई को ही आप दोबारा से बोल सकते हैं कि जो कंटेंट होना चाहिए वो प्लेजरिज्म फ्री होना चाहिए, राइट। तो वो उस चीज़ का भी ध्यान रखेगा एंड मैं मिनिमम से मिनिमम जो है उसमें प्लेजरिज्म निकलेगी, एक दो परसेंट का हो सकता है मैक्सिमम निकले, राइट। तो पहला क्वेश्चन तो आपका क्लियर हो गया कि प्लेजरिज्म उतना यहाँ पे मैटर नहीं करता है, क्योंकि प्लेजरिज्म बहुत ही मिनिमल होता है एआई जनरेटेड कंटेंट्स के अंदर, क्योंकि वो जो कंटेंट Generate करता है अगर वो रेफरेंस भी कहीं से लेता है तो उसको भी वो फिर पैराफ्रेज रिफ्रेज करता है, उसको जो कंटेंट का स्ट्रक्चर है वो पूरा बदल देता है, राइट। तो वो कभी भी प्लेजराइज नहीं कहलाता। फिर सेकेंड जो है, can we post AI content on the blog site. तो कई लोगों का कंसर्न होता है कि क्या मैं एआई जनरेटेड कंटेंट अपनी blog साइट पे डालूं या ना डालूं, क्या मेरी साइट पेनलाइज तो नहीं हो जाएगी, गूगल मेरी साइट को ट्रैफिक देगा या नहीं देगा। तो पहली चीज, गूगल ने पहले ये अनाउंस किया था कि हम एआई जनरेटेड कंटेंट को अलाउ नहीं करते, अगर कोई इस टाइप के जनरेटेड एआई जनरेटेड कंटेंट को Use करता है तो उसकी साइट जो है पेनलाइज हो जाएगी। बट आगे चल के गूगल के हेड हैं जिन्होंने अनाउंस किया कि हमें फर्क नहीं पड़ता आप कहीं से भी किसी भी तरीके से जो है कंटेंट Generate कर रहे हैं, कैसे Generate कर रहे हैं, वी डोंट केयर. जो मेन थिंग है वो ये है कि जो कंटेंट होना चाहिए वो वैल्यूएबल होना चाहिए, ठीक है। अगर वो कंटेंट वैल्यूएबल है, जो यूजर है उसके इंटेंट को फुलफिल करता है, इसके अलावा उसमें प्लेजराइज नहीं है, कहीं से कॉपी नहीं किया वो आपने, तो आपका कंटेंट जो है रैंक भी करेगा और वेबसाइट में भी कोई इशू नहीं होगा, राइट। तो जैसा कि मैंने कहा, अगर आपने एआई से ऐसा कंटेंट Generate करवा लिया है कि जिसमें बेसिकली वैल्यू है, ठीक है, जो यूजर का इंटेंट है वो उससे फुलफिल हो रहा है, तो आप उस टाइप के कंटेंट को जो है अपनी blog साइट पे डाल सकते हैं। और सबसे बेस्ट प्रैक्टिस यही होती है कि आप जो एआई से कंटेंट Generate कर रहे हैं उसे अपने हिसाब से थोड़ा सा ट्वीक कीजिए, उसमें अपना जो ह्यूमन टच है वो ज़रूर डालें। एंड जो आपको चीज़ें प्रॉब्लमेटिक लगती है, क्योंकि एआई जो है थोड़ा से बज़वर्ड्स को Use करता है, तो उन बज़वर्ड्स को हटा के जो नॉर्मल वर्ड्स है उन्हें ऐड कीजिए, तो कंटेंट बहुत बढ़िया हो जाता है, ठीक है। तो ये I hope आपका सेकंड जो क्वेश्चन था उसका आंसर आपको मिल गया होगा। Now third question है, does AI generated content gets traffic? अब कई लोगों को लगता है कि यार वेबसाइट पे डाल तो देंगे, ठीक है, अगर या फिर कई लोग जो है सिर्फ एआई जनरेटेड कंटेंट से ही जो है अपनी वेबसाइट को स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि आप अगर एआई से Generate कंटेंट, कंटेंट जो है Generate कर लेंगे तो आपको मेहनत नहीं करना पड़ेगा। अगर आपको उस कंटेंट के अंदर वैल्यू डालना है तो आपको मेहनत भी करनी पड़ेगी, क्योंकि you know that AI का जो डेटा है वो सबके लिए समान है, राइट। अगर आप उसको किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे, अ, कंटेंट उससे Generate करवा रहे हैं तो हो सकता है दुनिया के चार और कोने में उसी सेम पर्टिकुलर टॉपिक पे जो है लोग कंटेंट Generate करवा रहे हो, ठीक है। तो हो सकता है वो प्लेजराइज ना हो, वो कंटेंट सेम ना हो, लेकिन जो उसमें मेन एलिमेंट्स है वो हर उन बेसिकली हर, अ, अ, कंटेंट के अंदर सेम ही होगा, राइट। जो मेन की वैल्यू होंगे वो सेम ही होंगे। तो यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं मेहनत करनी पड़ेगी उस कंटेंट के अंदर वैल्यू ऐड करने के लिए, एक्स्ट्रा चीज, एक्स्ट्रा डिटेल्स, एक्स्ट्रा अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, एक्स्ट्रा कोई कंटेंट आप ऐड कर सकते हो उसके अंदर, तो वो बहुत बढ़िया चीज़ होगा। इसके अलावा जो एआई जनरेटेड कंटेंट है वो ट्रैफिक्स उनको भी आता है, ऐसा नहीं है कि उनको ट्रैफिक नहीं आता। अगर उसके अंदर वैल्यू है तो ट्रैफिक ज़रूर आएगा, राइट। तो ये थे तीन क्वेश्चन और उनके आंसर जो लोगों को बहुत ज़्यादा, अ, रहते हैं मन में, लोगों के मन में जब भी एआई से Blogpost Generate करने की बात की जाती है, राइट। Now आप डायरेक्टली चलते हैं हमारे ChatGPT पर एंड Generate करना सीखते हैं किस तरीके से हम एक Blogpost को प्रॉपरली Generate कर सकते हैं, राइट। सो गाइस, यहाँ पे मेरे पास दो एग्जांपल है। सबसे पहला तो ये एग्जांपल है कि हमें रिक्वायरमेंट, लेट से मैं एक कंटेंट राइटर हूँ और मुझे, अ, रिक्वायरमेंट दी गई है एक टॉपिक के ऊपर जिसके ऊपर मुझे Blogpost लिखना है। तो ऑप्शन ए हो जाता है, मेरे को सीधे टॉपिक दे दिया गया कि how to build an e commerce brand के ऊपर मेरे को एक Blogpost लिखना है फुल फ्लेज्ड, ठीक है। नाउ मेरे को सेकंड जो ऑप्शन दिया जाता है, बेसिकली कई बार ऐसा भी होता है, अ, कंटेंट राइटर्स को रिक्वायरमेंट दे दी जाती है कि बेसिकली आपको दो कीवर्ड्स पकड़ा दिए जाते हैं और आप ही को, अ, इन कीवर्ड्स के अराउंड एक Blogpost जो है क्राफ्ट करना है, बनाना है एंड उसमें, अ, जो है इन कीवर्ड्स को बेसिकली ऐड करना है एंड जो टॉपिक हो वो भी प्रिटी मीनिंगफुल होना चाहिए, राइट। तो ये दो ऑप्शंस बेसिकली हो जाते हैं कई बार कंटेंट राइटर्स के पास। कई बार सिर्फ आपको कीवर्ड्स दे दिए जाते हैं, कई बार आपको टॉपिक पकड़ा दिया जाता है, ठीक है। और हो सकता है आपको टॉपिक के साथ कोई कीवर्ड दे दिया जाता है जिसको आपको उस, अ, टॉपिक के अंदर में बेसिकली उस Blogpost के अंदर में ऐड किया जाता है, तो उसे आप थर्ड ऑप्शन ले सकते हैं, बट यहाँ पे मेनली दो ही है, ठीक है। तो अब किस तरीके से इन पर्टिकुलर ऑप्शंस के लिए हम जो है Blogpost क्रिएट करेंगे। चलिए जानते हैं। सबसे पहले इस वाले को एक बार हम कॉपी कर लेते हैं कि how to build an e commerce brand. मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। चलते हैं ChatGPT टूल पर, यहाँ पे न्यू चैट ले लेते हैं हम सिंपली, ठीक है। या न्यू चैट पे आने के बाद मैंने आपको पिछली वीडियो में अगर आपको याद हो Prompt किस तरीके से बनाया जाता है, Prompt के क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं अगर वो आपको याद हो, तो ये थे कुछ रिक्वायरमेंट, और उससे पहले अगर आपको रोल या फिर पर्सोना ऐड करना है वो भी आप कर सकते हैं। Then context, reference, format and tone. तो इसी फॉर्मेट को फॉलो करते हुए जो है हम अपना Prompt लिखेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखूंगा पर्सोना या फिर role, act as a long form, oops, not from, it's long form content writer, right? तो act as a long form content writer so that AI को समझ आए जो ये blog लिखना है वो प्रिटी लॉन्ग होने वाला है, लगभग 1000 से 1200 1500 वर्ड्स तक जा सकता है, ठीक है। अब इसके बाद मेरे को यहाँ पे लिखना है Generate या फिर राइट। मैं वर्ड काउंट भी यहाँ पे बता दूंगा कि 1500। एंड थोड़ा सा यहाँ पे आप एक चीज का ध्यान रखिएगा, जब भी आप ये फ्री वर्जन Use कर रहे हैं, मैं ChatGPT फोर, GPT फोर की बात नहीं कर रहा, पेड वर्जन की नहीं, जब भी आप फ्री वर्जन की बात यहाँ पे Use कर रहे हैं तो जितना भी आप रिक्वायरमेंट डालेंगे, लेट से आप 1500 वर्ड्स डालेंगे तो हर बार जरूरी नहीं है कि आपको 1500 वर्ड ही निकाल कर देगा, हो सकता है उससे कम निकाल कर दे, हो सकता है आपको 1000 निकाल कर दे, हो सकता है आपको 1200 निकाल कर दे, ठीक है। तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा, ये आप 1500 वर्ड्स यहाँ पे डाल रहे हैं एक रेफरेंस के लिए, बट जरूरी नहीं है कि ये 1500 वर्ड्स तक ही आपको निकाल कर दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने वर्ड्स भी डिफाइन कर दिए, क्योंकि Blogpost है तो आपको वर्ड्स डिफाइन करना बहुत जरूरी होता है। तो 1500 खैर थोड़ा ज्यादा बड़ा हो गया, हम 1000 रखते हैं, राइट। तो यहाँ पे लिखा मैंने write 1000 words of content on the topic of, यहाँ पे मैंने double quotation mark and topic जो है डाल दिया ये, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले क्या डाला, रोल डाला एंड then मेरी रिक्वायरमेंट डाली जो वेरी इंपॉर्टेंट है, राइट। राइट की 100 जो और डाला क्या है मैंने, write 100 words of content on the topic of, या फिर मैं यहाँ पे लिख सकता था 100 वर्ड्स ऑफ Blogpost, इस तरीके से कुछ, बट यहाँ कंटेंट भी आप डाल सकते हैं, no issue, right. On the topic of how to build an e commerce brand. Now अब मैं यहाँ पे दूंगा क्या, हमारा कॉन्टेक्स्ट या फिर आइडिया थोड़ा सा, जो कि जरूरी है अगर आप ज्यादा सटीक या फिर स्पेसिफिक थोड़ा सा जो है आंसर चाह रहे हैं, अदरवाइज ये जनरल सा आपको जो है कंटेंट निकाल कर दे देता है, ठीक है। तो कॉन्टेक्स्ट कई बार इंपॉर्टेंट होता है, ये डिपेंड करता है आपके टॉपिक के ऊपर, ये डिपेंड करता है आपके रिक्वायरमेंट के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे अब मैं जो है कॉन्टेक्स्ट डाल देता हूं कि this content is going to be posted on our blog website which has more than 1 million monthly visitors, and our website is totally around totally talks about digital marketing and digital skills, right. तो ये दे दिया मैंने थोड़ा सा रेफरेंस, या फिर आप इसे बोल सकते हैं आइडिया या कॉन्टेक्स्ट, ये, ये चीज मैंने यहाँ पे ऐड किया, ठीक है। देन विजिटर्स की स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक हुई। एंड आगे आप चाहें तो रेफरेंस डालने का यहाँ मतलब नहीं बनता Blogpost में, फॉर्मेट आप चाहें तो थोड़ा सा बता सकते हैं, एंड टोन जो है वो भी आप यहाँ पे बता सकते हैं कि फॉर्मेट क्या रखना है एंड टोन। तो यहाँ फॉर्मेट मैं यूज करने नहीं वाला, टोन जो है मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ कि also make sure that you are using a knowledgeable person like tone, right. तो इस तरीके से मैंने ये जो है पूरा Prompt डिफाइन कर दिया, ठीक है, पूरा Prompt लिख दिया। थोड़ा सा यहाँ मैंने ग्रामरली भी डाल रखा है सो that कि कोई स्पेलिंग मिस्टेक्स हो जाए, ग्रामेटिकल एरर्स हो जाए, उसको ये थोड़ा सा सही कर देता है और ज्यादा जो है मेरा Prompt रिफाइन हो जाता है, ठीक है। अब मैं यहाँ सिंपली सेंड मैसेज बटन दबाऊंगा एंड लेट्स सी हमें क्या मिलता है। देख पा रहे हैं किस तरीके से जो है चीजों को बोल्ड करके इसने प्रॉपर जो है एक Blogpost लिख कर दे रहा है ये, राइट। तो ये है एक, जब एक आप अच्छा Prompt लिखते हैं तो आपको प्रॉपर जो हेडिंग्स है सारी चीजें आपको प्रॉपर डिफाइन, यहाँ पे इवन टाइटल भी इसने लिया है, लिख के दिया है आपको कि how to build an e commerce brand a comprehensive guide, ठीक है। यहाँ से जो है आपका blog स्टार्ट है and define your brand identity, ठीक है। यहाँ से बेसिकली आपको जो है टॉपिक्स डिफाइन किए हैं कि know your audience, mission and values, unique selling proposition USP, then select the right niche and product, niche selection, then product research and quality matters. तो मेन मेन टॉपिक्स के बारे में यहाँ पे बात किया गया। Then create a professional website, तो ऑब्वियसली ई कॉमर्स वेबसाइट के लिए जो है ई कॉमर्स साइट के लिए, I mean e commerce business के लिए वेबसाइट तो बहुत ज़रूरी है, राइट। तो user friendly design, mobile optimization, security, सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे बात किया है। Then craft a compelling brand story, content marketing strategy, जिसमें आप BlogPost होंगे, सोशल मीडिया होगा, ईमेल मार्केटिंग होगा, देन एसईओ भी ज़रूरी है जिसमें keyword research, on page and backlinks होंगे, देन पेड एडवर्टाइजिंग जिसमें ऑब्वियसली पेड एड्स चलेंगे, राइट। तो ये पूरा जो है एक बहुत ही सटीक बढ़िया BlogPost इसने बना कर दिया है। लेट्स सी हमको कितने वर्ड्स इसने निकाल कर दिए, यहाँ तक है, ठीक है, ये मैंने पूरा कवर कर लिया। अब लेट चेक कर लेते हैं हम कि इसने वर्ड्स कितने निकाल कर दिए। यहाँ मेरे पास एक्सटेंशन है वर्ड काउंटर, तो अराउंड थाउजेंड वर्ड्स इसने निकाल कर दिए हमको, नाइन एटी वर्ड्स, ठीक है। एंड साथ में टाइटल भी है जो कि है अराउंड टेन वर्ड्स, तो सिर्फ दस वर्ड्स, नौ सौ नब्बे वर्ड्स इसने निकाल कर दिए जहां मैंने हजार वर्ड इसको बोला था, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया blog आपको निकाल कर दिया है। क्यों? क्योंकि जो हमने Prompt लिखा वो बहुत बढ़िया लिखा था, ठीक है। अब इस blog को आप एज इट इज आप Use कर सकते हैं, साथ ही साथ में इसमें वैल्यू एडिशन, आप अपने एक्सपीरियंस, आप अपना ह्यूमन टच डाल सकते हैं सो that कि ये बहुत ज्यादा और अच्छा बन सके। नाउ यहाँ पे कुछ वर्ड्स जैसे आपको लग सकते हैं कि कुछ वर्ड्स अगर बज वर्ड्स इसने Use करें तो आप इसको क्या कर सकते हैं, रीराइट इट. बेसिकली आप इसको दोबारा से एक कमांड दे सकते हैं जो हर बार आप Use कर सकते हैं, ठीक है, ये अपने कंटेंट को और ज्यादा रिफाइन करने के लिए। Rewrite it and don't use buzzwords this time and add a reference about marketing fundas, which is our digital marketing company, right. तो अब मैंने इससे क्या बोला, सबसे पहले तो इस कंटेंट को रीराइट करने को बोला एंड इस बार जो है बज़वर्ड Use नहीं करना एंड साथ में marketingfundas का जो है रेफरेंस देना है जो कि हमारी डिजिटल मार्केटिंग कंपनी है, ठीक है। तो मैं इसको कंटेंट को दोबारा रीराइट करने के लिए बोल रहा हूँ एंड मैंने जस्ट मैसेज भेजा एंड ये जो है इसने लिखना शुरू कर दिया एंड अगेन ये सारी चीजों को लिख रहा है एंड इस बार ये बज़वर्ड्स Use नहीं करेगा एंड हमारा जो marketingfundas का रेफरेंस डालेगा कंटेंट के अंदर। इस तरीके से जो है आप एक BlogPost डिफाइन कर सकते हैं। अब लेट्स सी, देखते हैं marketingfundas का एक रेफरेंस इसने कहाँ डाला। यहाँ पे आपको दिख जा रहा है कि for additional insights into digital marketing strategies you can also explore Marketing Fundas, a digital marketing company specializing in providing expert guidance to brand seeking to navigate the digital landscape, right? देख सकते हैं आपने किस तरीके से खूबसूरती के साथ इसने कंटेंट बना कर दिया है। अब चलिए जो हमारा दूसरा ऑप्शन था लेट्स से हमको इस टाइप का रिक्वायरमेंट आई है इस बार कि दो कीवर्ड्स हमको प्रोवाइड कर दिए गए हैं कि आपको ये कीवर्ड्स टारगेट करने हैं कंटेंट के अंदर, तो उसी के हिसाब से जो है आपको कंटेंट लिखना है। तो इस टाइम हम क्या करेंगे, अगेन चलते हैं हमारे ChatGPT के ऊपर। मैं क्या करता हूँ, इसी को एक बार कॉपी कर लेता हूँ, इसी प्रॉम्प्ट को थोड़ा सा इसी में हम चेंजेस करेंगे, ठीक है, ताकि टाइम बच सके हमारा। अदरवाइज मैं दोबारा से टाइप भी कर सकता हूँ, बट थोड़ा सा उसमें टाइम लग जाएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे क्या डिफाइन किया, हमारा रोल जो कि है, या फिर पर्सोना जो भी आप इसे बोल सकते हैं, जो कि है long form content writer. Obviously again यहाँ पे भी लॉन्ग फॉर्म कंटेंट राइटर ही रहेगा क्योंकि हजार वर्ड या हजार से ज्यादा लिख रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा जो है चेंजेस होगा, मैं थोड़ा सा इसको आपके आसानी के लिए इसको थोड़ा सा अलग कर देता हूँ, ठीक है। ये हमने बेसिकली, अ, हमारा कॉन्टेक्स्ट एंड यहाँ पे टोन डिफाइन करा है इस पार्ट में, ठीक है। कॉन्टेक्स्ट एंड टोन डिफाइन कर रखा है ओनली, इसके अलावा कुछ नहीं है। और ये हमारा रिक्वायरमेंट वाला पार्ट, ठीक है, और ये हमारा, अ, पर्सोना वाला पार्ट। तो रिक्वायरमेंट के अंदर हम इस बार देंगे कि राइट हंड्रेड वर्ड्स ऑफ कंटेंट, ठीक है, not hundred, thousand words of content on the topic of. अब इस बार हमें क्या करना है, टॉपिक हमें अपने हिसाब से डिसाइड करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आप सिर्फ अगर इससे बोल देंगे कि कीवर्ड के बेसिस पे एक खुद ही टॉपिक क्रिएट कर एंड बना दे तो वो भी कर सकता है, ठीक है, लेकिन कई बार उसमें थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, लेकिन आप चाहें तो वो चीज़ भी ट्राई कर सकते हैं। लेट्स सी, इस बार वही चीज़ ट्राई करते हैं, ठीक है, on the basis of these keywords, ठीक है। तो क्या करते हैं, हम गए, हम यहाँ पे मैंने लिखा कि write hundred words of content on the basis of, एक मिनट यहाँ पे लिख देते हैं, on the basis of these keywords. तो ये कीवर्ड ले लिया मैंने, ये डाला, एंड, एंड ये चीज का ध्यान रखिएगा आप कि मैंने कीवर्ड प्रॉपरली उसको समझ आ जाए या टॉपिक उसको प्रॉपरली समझ आ जाए, इसलिए मैंने डबल कोटेशन मार्क के अंदर रखा हुआ है, इस चीज का ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। तो यहां मैंने क्या किया, रिक्वायरमेंट क्या बताई मैंने, write thousand words of content on the basis of these keywords, these two keywords, ठीक है। Also make sure that these keywords are mentioned or added in the content as well. तो मैंने ये भी इसको समझा दिया कि ध्यान रखना कि ये जो कीवर्ड्स है वो कंटेंट के अंदर भी होने चाहिए, right. Make sure these keywords are added in the content as well. ठीक है, ये चीज मैंने इसको डिफाइन कर दिया। नाउ अब मैं अगेन इसको जो है हमारे, uh, एक्स्ट्रा रेफरेंस दे सकता हूँ एंड साथ ही साथ में अपना जो है टोन या फिर फॉर्मेटिंग इसको बता सकता हूँ। ठीक है, ये तो मैंने बेसिकली अपनी जो रिक्वायरमेंट है वो दे दी। अब जो रेफ-, रेफरेंस है वो सेम रख देते हैं कि this content is going to be posted on our blog website which is which has more than 1 million monthly visitors, and our website is totally talks about digital marketing and digital skills. Also make sure that you are using a knowledgeable person like Tone. ठीक है, अगेन दबाते हैं एंटर एंड देखते हैं हमको क्या मिलता है इस बार। तो इस बार आप देख सकते हैं थोड़ा सा जो है इसने फॉर्मेटिंग उतना मजेदार नहीं आ रहा, चीजों को बोल्ड करके नहीं दिया है एंड हालाँकि मतलब बुलेट पॉइंट्स वगैरह डाले इसने, ठीक है, बट जो फॉर्मेटिंग है उतना ढंग से करके नहीं दिया है क्योंकि मैंने इसको डिफाइन नहीं किया ढंग से टॉपिक। यहाँ मैंने सिंपली कीवर्ड्स इसको पकड़ा दिए, मैंने इसको बोला कि टॉपिक भी इन्हीं के बेसिस पे जो है तेरे को बनाना है। अब देखते हैं इसने टॉपिक क्या बनाया। सबसे ऊपर चलते टॉपिक का नाम इसने लिख के दिया होगा मेरे को। ये देखिए टाइटल इसने लिखा है unlocking the potential website creation and cost effective site development, और यहाँ पे इसने जो है इस टाइप का कंटेंट दिया है। और I guess जहाँ तक मुझे लगता है मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से ये कंटेंट की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होगी क्योंकि मैंने यहाँ पे टॉपिक ना डिफाइन करके मैंने दो कीवर्ड्स इसको पकड़ा दिए और मैंने इससे बोल दिया कि खुद ही जो है टॉपिक बना ले। तो वहाँ पे ये जो थोड़ा सा है गलती हो जाती है क्योंकि ये उन्हीं कीवर्ड्स को एज अ टॉपिक लेने लगता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे इसने एज अ कीवर्ड को ही टॉपिक ले लिया। या तो इस चीज को आप अपने Prompt के अंदर अच्छे से डिफाइन करें या तो जो है Prompt लिखने का जो तरीका है उसको थोड़ा सा चेंज करें। देखिए नेक्स्ट हम दोबारा से एक बार देखते हैं, और अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो आप एक बार पढ़ सकते हैं प्रॉपर पूरा। मैं स्क्रॉल कर देता हूँ, आप एक चाहें तो आपके रेफरेंस के लिए अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे जो है पढ़ सकते हैं। एंड जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है कि इस क्वालिटी जो इस कंटेंट की क्वालिटी है उतनी अच्छी नहीं होगी, राइट। तो ये है कुछ, and I don't think so a holistic approach of digital success, no I don't think so कि ये उतना अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे जैसा कि मैंने कहा था मैंने जस्ट इसको कीवर्ड्स पकड़ा दिए। तो अगर आपको इस टाइप का जो, अ, Prompt लिखने का तरीका चलता है तो आप Use कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसको जो दूसरा तरीका बता रहा हूँ वो Use कीजिए आप, ठीक है। तो ये है हमारी रिक्वायरमेंट वाला हिस्सा, ये है हमारा, अ, रेफरेंस वाला हिस्सा, reference and tone, and requirement वाला हिस्सा है ये। तो रिक्वायरमेंट वाले हिस्से में अगेन हम चेंजेस करेंगे। मैं टॉपिक इस बार खुद अपना जो है ब्रेनस्टॉर्म करके, क्योंकि इतना तो दिमाग खुद भी लगाना चाहिए, राइट। सारी चीजें हम एआई से थोड़ी करा सकते हैं। तो यहाँ पे हमें कीवर्ड्स क्या मिले कि website creation service and cost effective site development. ठीक है, तो दो कीवर्ड्स है, तो आपको कुछ इस तरीके का टॉपिक ढूंढना है जो इन दोनों से रेलेवेंट हो। तो अगेन हम कुछ इसी टाइप का जो है टॉपिक ले सकते हैं जहाँ पे how to build a website इस तरीके से हो सकता है for your e commerce site. इस तरीके से एक टॉपिक बनाते हैं, ठीक है, how to build a website for your e commerce site, how to build a website for your e commerce store, ठीक है, ये हमने इस बार टॉपिक दिया। एंड यहाँ पे लिख देता हूं मैं write thousand words of content on the topic of, right, not on the basis of these keywords, on the topic of for your e-commerce store, ठीक है। तो ये था हमारा जो मैंने टॉपिक इसको डिफाइन करके दिया। नाउ कीवर्ड्स भी ऐड करने हैं तो वो भी मेरे को इसको बताना पड़ेगा। Also add these keywords in the content at least once, ठीक है, एटलीस्ट वंस। अब यहाँ पे जो मैं कीवर्ड्स इसको दिखा देता हूँ, एक तो है ये, सेकंड है ये, राइट, दोनों मैंने बता दिया इसको। एंड यहाँ जो है हमने सेंटेंस कंप्लीट किया एंड ये वाला हिस्सा मैंने लाके जोड़ दिया जो कि है हमारा रेफरेंस एंड टोन वाला। अब दबाते हैं अगेन सेंड बटन, अब देखते हैं इस बार हमको क्या मिलता है। तो ये दोबारा से Generate कर रहा है, let's see and hope for the best. जहां तक जो मेरा एक्सपीरियंस है इस बार हमको जो है काफी अच्छा और बढ़िया रिजल्ट देखने को मिल सकता है, ठीक है। नाउ कंटिन्यू जनरेटिंग का बटन आ रहा है, इसका मतलब इसने थोड़ा सा जो है कंटेंट छोड़ दिया है, क्योंकि कई बार जो है सर्वर ओवरलोड हो जाते हैं तो वहां पे ये रुक जाता है कुछ देर के लिए। तो अगेन आप कंटिन्यू जनरेशन पे क्लिक कर सकते हैं एंड जो आगे का कंटेंट है ये कंप्लीट करता है। वेल, बहुत ही एक लाइन रह गई थी, एनीवेज तो थोड़ा सा ऊपर चलते हैं हम एंड देखते हैं सबसे पहले टॉपिक क्या है, how to build a website for your e commerce store, a guide to cost effective site development, ठीक है। ये इसने थोड़ा सा बेसिकली ओपनिंग लिखा, देन यहाँ टॉपिक दिया है, जो सबसे पहला सब हेडिंग है वो है define your e commerce stores goals and objective, select the right website creation service, okay, choose a cost effective site development strategy, ठीक है, open source platform and use free low cost theme and all. Okay, काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है क्योंकि ये सारी चीज़ों के बारे में इसने यहाँ पे बात की है। Content management system C M S like WordPress हो गया या फिर Shopify, then optimize for mobile, okay, SEO friendly होना चाहिए, then plan your website structure, ठीक है, secure your website with SSL certificate and all, then integrate integrate e-commerce features like shopping cart, payment system और inventory management and all, test and optimize, implement digital marketing strategies and done. काफी बढ़िया कंटेंट लिख के दिया इस बार। अब जो मेन पॉइंट है कि क्या वो कीवर्ड्स इस कंटेंट के अंदर है या नहीं है, तो सबसे पहला तो कीवर्ड था हमारा, यहाँ पे से हम निकाल लेते हैं, कहाँ गया, एक कीवर्ड तो ये है, ठीक है। आई होप आप कंफ्यूज नहीं हो रहे होंगे। मैंने इसको कंट्रोल सी किया, मैं कंट्रोल एफ कर लेता हूँ सो that कि मैं यहीं पे फाइंड आउट कर पाऊँ एंड पेस्ट कर देता हूँ। अब देख सकते हैं हमारे blog के अंदर इसने जो है कीवर्ड्स को ऐड किया है, वो भी मल्टीपल टाइम्स किया है। यहाँ पे सिक्स टाइम दिखा रहा है, एक तो यहाँ है, इसका मतलब पांच बार इसने की कंटेंट के अंदर जो है रेलेवेंट जगहों पे ऐड किया है। अब कई बार आपको लग, हो सकता है कि आपको रेलेवेंट ना लगे तो आप उनको चेंजेस भी कर सकते हैं। ऑब्वियसली आपको चेंज करना पड़ेगा, आप एज इट इज पूरा blog post copy and paste नहीं कर सकते, बट स्टिल मेरे को रेलेवेंट लग रहा है, जैसे कि select the right website creation service, choosing the right website creation service is pivotal decision in any in your e commerce journey. ठीक है, यहाँ पे तो अच्छा लग रहा है। यहाँ पे लिखा है यूज फ्री और low cost themes, many website services service offer free और अफोर्डेबल थीम्स। ठीक है, क्वाइट यूजफुल। सेकंड कीवर्ड देखते हैं एक बार हम। ये हमने जस्ट कॉपी किया, यहाँ हमने सर्च में पेस्ट कर दिया एंड अगेन ये भी अराउंड फाइव टाइम्स अपेयर हो रहा है। इसका मतलब एक तो हमारे Prompt के अंदर ही है, एक ये टाइटल के अंदर भी इसने ऐड किया बड़ी बखूबी के साथ, एंड जो है तीन कीवर्ड्स इसने कंटेंट के अंदर ऐड किए, काफी बढ़िया, राइट। तो देखा आपने किस तरीके से आपके जो Prompt है वो आपकी कंटेंट की क्वालिटी को अफेक्ट करते हैं। कितना बढ़िया हमने यहाँ पे Prompt लिखा है, उसी बढ़िया क्वालिटी के साथ जो है इसने हमको Blogpost बना के दिया, राइट। अब आप इसमें थोड़े मोड़े और चेंजेस कर सकते हैं। आप शुरू में इसको ये भी डिफाइन कर सकते हैं कि don't use any plagiarised content, यहाँ पे ही आप रिक्वायरमेंट के अंदर ही वो चीज़ भी डिफाइन कर सकते हैं। अदरवाइज आप दोबारा से इसको रीराइट करने को बोल सकते हैं कि rewrite this and this time the content shouldn't be plagiarised. But still आप एक बार इससे पहले ही चेक कर सकते हैं कि क्या इसमें प्लेजरिज्म है या नहीं। आप जस्ट इसे कॉपी कीजिए एंड गूगल पे जाके प्लेजरिज्म टूल बहुत सारे अवेलेबल है, फ्री पेड सब अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हैं। अगर इसमें दिखता है आपको प्लेजरिज्म तो आप यहीं पे दोबारा से कमांड दे सकते हैं कि रीराइट it and this time, या फिर उप्स यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, rewrite it without any plagiarized content, right. इस तरीके से आप लिखेंगे, एंटर दबाएंगे तो ये जो है दोबारा से कंटेंट को रीराइट करेगा एंड इस बार plagiarism free, right. I hope आपको समझ आया होगा किस तरीके से जो है Blogpost को क्राफ्ट किया जाता है, बनाया जाता है ChatGPT के थ्रू। एंड स्टिल जैसा कि मैंने शुरू में भी आप मेंशन किया था कि वैल्यू बहुत होनी चाहिए आपके blog के अंदर, राइट। एंड आपके यूजर का जो इंटेंशन है, यूजर की जो इंटेंट है वो कंप्लीट होना चाहिए, तभी आपका जो blog है वैल्यूएबल कहलाएगा एंड गूगल भी उसको जो है, अ, प्रेफर करेगा, राइट। तो चलिए आई होप आपको समझ आया होगा। इस वीडियो को यहीं पे करते हैं रैप अप, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। दोस्तों अगर आप Digital Marketing Services लेना चाहते हैं हमारी एजेंसी से, या आप लाइव डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हैं विद Artificial Intelligence, तो आप हमारे इन दिए हुए नंबरों पे Call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, नंबर भी दे दिया है। Thank you for watching marketingfundas.